दुखेश अनुद्विग्न मनः सुखेश विगत स्पृहा वीतराग भय क्रोधा स्थित धीमन उच्यते। स्थित प्रज्ञ के लक्षण है जो दुख के आने पर भी दुखी नहीं होता है और सुख मिलने पर और सुख मिले इसकी कामना नहीं करता है। जिसका राग, जिसका भय, जिसका क्रोध कंट्रोल में है, वो व्यक्ति स्थित प्रज्ञ होता है। भगवान श्री कृष्ण अर्जुन से कह रहे हैं, स्थित प्रज्ञ की स्थिति को प्राप्त करने वाला व्यक्ति दुख के आने पर भी दुखी नहीं होता है। संसार में दुख सुख समुद्र की लहरों के समान आते जाते रहते हैं। ये तुम्हारे हाथ में सब कुछ नहीं है, बहुत कुछ हाथ में है लेकिन सब कुछ हाथ में नहीं है। दुख आए उसको भी स्वीकार कर लेना और ये सोच लेना ये दुख भी सदैव रहेगा नहीं। और सुख आए तो भी मन में विचार कर लेना सुख भी हमेशा रहेगा नहीं। ये सब मेहमान की तरह आते हैं। युगलदास हैं जीव के दुख सुख वाको नाम, एक राहत ठाढ़ो सदा एक करत विश्राम। जीव के दो दास हैं, पंखा बंद कर। एक तो सुख है, दूसरा दुख है। एक तुम्हारी सेवा में खड़ा रहता है, दूसरा विश्राम करता रहता है। जब सुख आता है तुम्हारी सेवा में तुम भूल जाते हो कि दुख भी आएगा। तुम सुख में पागल हो जाते हो, दीवाने हो जाते हो। लेकिन सुख ये संदेश लेकर आया है कि मेरी जिस दिन विदाई होगी उस दिन मेरा छोटा भाई दुख भी आने वाला है। और दुख आता है, दुख भी संदेश देता है कि मैं सदैव रहने के लिए नहीं आया हूँ, तुमको सबक सिखाने के लिए आया हूँ। तुम ज़्यादा अहंकार में भूल रहे थे, इसलिए थोड़ा एक झटका देने आया हूँ। सावधान हो जाइए, ज़्यादा दुखी मत होइए। मैं जिस दिन विदा हो जाऊंगा उसी दिन मेरा बड़ा भाई सुख आकर के तुम्हारी सेवा करेगा। ज़्यादा घबराइए मत। दुख सुख वाको नाम। चार वेद छह शास्त्र में बात मिली है दोए। सुख दीन है सुख होत है, दुख दीन है दुख होए। शक्कर खिला शक्कर मिले, टक्कर खिला टक्कर मिले। नेकी का बदला नेक है, बदी का बदला बदी देख ले। दगा किसी का सगा नहीं है, ना मानो तो कर देखो। किया दगा है जिन लोगों ने उनके जाकर घर देखो। एक हाथ ताली नहीं बाजे, ना मानो तो बजा देखो। बिना भूख भोजन नहीं भावे, ना मानो तो खा देखो। और बिना बोलाए पर घर जाना मान नहीं चाहे जा देखो। बिना मौत मरता नहीं कोई, ना मानो तो मर देखो। दगा किसी का सगा नहीं है, ना मानो तो कर देखो। किया दगा है जिन लोगों ने उनके जाकर घर देखो।
दूसरे के साथ में दगेबाजी मत करो, धोखेबाजी मत करो, विश्वासघात मत करो, ठग विद्या मत करो। किसी ने तुम्हारे विश्वास पर तुमको पैसे दे दिए दो लाख उधार, अब तुम वापस नहीं दे रहे हो पैसे। वो मांगता है भिखारी की तरह, तुम राजा बन करके कहते हो दे देंगे, फर्क क्या पड़ता है, क्या तुम्हारा पैसा मार लूंगा। बातें ऐंठ की करते हो। वो बेचारा सोचता है अगर मैं भी ऐंठ जाऊं तो झगड़ा हो जाएगा, फिर पैसा मांग भी नहीं पाऊंगा दोबारा, इसलिए वो दबा रहता है, बार बार हाथ जोड़ता रहता है, भाई साहब पैसे ले गए थे, ज़रूरत है दे दो, तुम देते नहीं हो। ये ठग विद्या भी छोड़ो। कबीर साहब कहते हैं ठग बनना है तो सबसे बड़ा ठग जो मन है इसको ठगो। जिस मन रूपी ठग ने सबको ठग लिया है उस ठग को ठगो, अन्यथा ठगई करना छोड़ दो। ये ठगई क्यों करते हो? ये मन सबको ठग लेता है। कभी काम वासना का रूप धारण करके आपको ठगता है, कभी क्रोध बनकर ठगता है, कभी लोभ के रूप में आकर ठगता है, और कभी ये अहंकार बनकर ठगता है, कभी ईर्ष्या द्वेष बनकर ठगता है। मन से सभी लोग ठगाए हुए बैठे हैं। इस मन को जो ठग लेता है, मन रूपी ठग को ठगने की कला जिसने सीख लिया है वो संसार में कभी दुखी नहीं होता है और मरने के बाद उसका कभी जन्म नहीं होता है। वो जन्म मरण से छुटकारा पा करके मोक्ष का भागीदार बनता है।
बोली सदगुरु भगवान की जय।
बंधाय विषय संगो मुक्तो निर्विषयम मना मनयो मनुष्याणाम कारणम बंध मोक्षयो। मनुष्य के बंधन मोक्ष का कारण मन है। मन जब विषयों में आसक्त होता है तो बंधन की रचना करता है, और जब मन विषयों से उन्मुक्त हो जाता है तब ये मोक्ष का निर्माण करता है। याद रखना, संसार में मनुष्य का शरीर मोक्ष प्राप्त करने के लिए मिला है और भक्ति के पथ पर चलकर ही मुक्ति मिलती है, और जीते जी मुक्ति मिलनी चाहिए। जियत न तरे मोये का तरी हो, जियत ही जो न तरे। धीरे धीरे सभी बुराइयों को छोड़ते जाइए, मुक्त होते जाइए, तो जीवन में ही तुम तर जाओगे, मुक्त हो जाओगे। कुछ लोग सोचते हैं जिंदगी भर खूब कुकर्म करो और मृत्यु के दिन एकदम ध्यान लगा देंगे, मुक्त हो जाएंगे। कभी मुक्त नहीं हो सकते हो। जिंदगी भर खूब दारू पिया है और मरने के दिन कहते हैं हम जैसा कौन पवित्र आत्मा होगा। जिस दिन मरना है उस दिन कहते दारू छोड़ा हूँ, भगवान जिंदगी भर भले पिया हूँ पर आज नहीं पिया हूँ, बिना पीकर मरा हूँ, अपने दरबार में स्थान दे देना इस भगत को भी।
ये शराबी, कबाबी, जुआरी, लबारी, व्यभिचारी, अनाचारी, दुराचारी, भ्रष्टाचारी, इनके लिए भगवान के दरबार में कोई जगह नहीं है। याद रखना, अगर आप सदाचारी बन गए तो भगवान का दरबार तो तुम्हारा घर ही बन जाता है, और घर ही को मंदिर बनैबे, घर ही को तीर्थ बनैबे, इधर उधर भटकने को क्यों जाएंगे आप। आज ये गांव कुंभ मेला की तरह दिखाई दे रहा है, घर घर में त्योहार लग रहा है। उड़ीसा से भी बहुत से श्रोता यहाँ आए हुए हैं, छत्तीसगढ़ के श्रोता तो हैं ही, उड़ीसा यहाँ से दो किलोमीटर दूर पर लग जाता है। उड़ीसा के कितने श्रोता हैं, जरा हाथ ऊंचा करके बताएं, दोनों हाथ उठाइए। अरे इतने श्रोता आए हो तो एक गुरु है, इस गुरु को उठाकर अपने उड़ीसा भी ले जाओ। उड़ीसा में सबकी बुराइयां उड़ा दो, गुरु की ज्ञान की आंधी चला दो और उड़ीसा की सब बुराइयां उड़कर चली जाए। उड़ीसा धर्म सीसा हो जाए, साहेब बंदगी हो जाए। उड़ीसा वालों का भी बहुत प्रेम है। तीस परसेंट लोग उड़ीसा के बैठे हैं, कल और उड़ीसा वाले आएंगे। और छत्तीसगढ़ के लोग तो हैं ही, छत्तीसगढ़िया सबले बढ़िया। <laughs> सत्संग धीरे धीरे विराम की ओर भी जाएगा। राम भगवान का जो प्रसंग लिया था उसको फिर से शुरू कर देता हूं। परशुराम के क्रोध को राम सह लेते हैं। परशुराम कहते हैं, शिव जी के धनुष को किसने तोड़ा है? जिसने तोड़ा है उसको सभा से बाहर निकालो, अन्यथा सभी राजाओं को पीटूंगा। न तुम्हारे जई हैं सब राजा। सब राजकुमार डर गए कि हमसे धनुष भी नहीं टूटा और ये बाबा खतरनाक है, ये सबको पीटेगा। धनुष भी नहीं तोड़ पाए, न सीता मिली, लेकिन पिटाई मिलेगी। और परशुराम का क्या भरोसा, परशुराम ने बहुत मारपीट किया, गणेश से भी मारपीट किया उन्होंने। परशुराम जी लड़ने में ऐसा महात्मा, जहां जहां देखता था गड़बड़ हुआ वहां वहां वो ज्ञान कम सुनाता था। शास्त्र नहीं रखते थे साथ में, ज़्यादातर शस्त्र रखते थे। परशुराम जी कुल्हाड़ी फरसा साथ में रखते थे। परशुराम ने भी ये भी संदेश दे दिया है, साधु संतों को भी खतरा दिखे थोड़ा शस्त्र और शास्त्र दोनों रखे। इसलिए तो साधु लोग त्रिशूल रखते और चिमटा रखते। कोई ज़्यादा गड़बड़ करे तो उसकी पीठ पर दो चिमटा मार देंगे, और ज़्यादा गड़बड़ करे तो त्रिशूल भोंक देंगे। साधु महात्मा और भगवान भी भारत देश का भगवान ऐसा भगवान है कि भगवान भी अस्त्र शस्त्रधारी भगवान है, लेकिन भगवान का भगत ऐसा है जिसके पास केवल हाथ है, न कोई अस्त्र है, न शस्त्र है, न शास्त्र है, खाली हाथ हैं, गुलाब के फूल हैं। भगवान सिखाते हैं आत्मरक्षा के लिए थोड़ा शक्तिशाली भी बनो।
हिंदू धर्म की रक्षा के लिए भी शक्तिशाली बनो, हिंदुस्तान की रक्षा के लिए भी शक्तिवान बनो, धर्म संस्कार संस्कृति की रक्षा के लिए भी क्षमतावान बनो। याद रखना, धर्मो रक्षति रक्षिता है। धर्म की रक्षा पहले तुम करते हो, उसके बाद धर्म तुम्हारी रक्षा करता है। पहले तुम वृक्ष की रक्षा करते हो, उसके बाद वृक्ष धूप से तुम्हारी रक्षा करता, छाया देता है और भूख से भी रक्षा करता है, मीठे मीठे फल देता है। इसी तरह से धर्म एक विशाल वृक्ष है, इसकी रक्षा करोगे तो धर्म तुम्हारी रक्षा करेगा और धर्म का ख्याल नहीं करोगे तो धर्म तुम्हारे अंदर से खत्म हो जाएगा। हर चीज इस जगत की कुर्बान धर्म पर है। धन मकान संपदा जी जान धर्म पर है। मानव धर्म को भी समझिए, देश धर्म को समझिए, राष्ट्र धर्म को समझिए और इंसानियत धर्म को समझिए। नारी धर्म क्या है, गृहस्थ धर्म क्या है, संत धर्म क्या है, ब्रह्मचारी का धर्म क्या है, साधु का धर्म क्या है, नेता का धर्म क्या है। नेता का धर्म देश लूटना नहीं है, देश को लूटने से बचाना है। साधु का धर्म साधना में डुबकी लगा करके सुख शांति की हीरे मोती ढूंढ करके पूरे जगत के लोगों को वितरण करना है, ये साधु का धर्म है। नारी का धर्म है अपने घर को सजाना और संवारना। घर में कलह कलेश करना नारी का धर्म नहीं है। कितनी स्त्रियां बहू के रूप में घर में जब प्रवेश करती हैं, घर में तांडव शुरू हो जाता है, घर में महाभारत शुरू हो जाती है। सासू सोच रही थी लाड़ी आई है, लेकिन लाड़ी नहीं आई है, वो भैंस की पानी आई है, पड़ी सो रही है। सासू सोचती थी बहू आई है, बहू नहीं आई है, ये कुहू कुहू आई है, चिल्ला चोट मचा दिया। नारी शक्ति अपनी चेतना को जागृत करे। जिस घर में बहू बन करके जाओ उस घर में शांति की स्थापना भी करो। गम खाने से कोई छोटा नहीं होता है, क्रोध करने से कोई बड़ा नहीं होता है। इसलिए सासुओं को भी सावधान होना चाहिए। अपनी बहू को अपनी बहू को भी संभाल कर रखो, क्योंकि बहुएं फोकट में नहीं मिलती हैं। संभाल नहीं पाओगी तो मिलकर वापस भी चली जाएंगी, रिटर्न हो जाएंगी, जहां से आई हैं वहीं ठिकाने चली जाएंगी। और बहू नहीं होगी तो नाती पोते कहां से होंगे, और नाती पोते नहीं होंगे तो आगे तुम्हारा वंश कैसे चलेगा।
और वंश नहीं चलेगा तो ये सृष्टि कैसे बनेगी। इसलिए सासुएं भी जोश में न रहें, होश में रहें और ये भी सोच लें कि अब मेरा शासन जाने वाला है, अब बहू का शासन आने वाला है, अब कांग्रेस का शासन खत्म, भारतीय जनता का पार्टी का शासन शुरू। तो बहू भारतीय जनता पार्टी से आ रही है। और बहुएं भी सोच लें, कुछ दिन के बाद तुम्हारी भी बहू आएगी, कुछ दिन के बाद तुम सासू बन जाओगी, फिर तुम्हारा भी शासन खत्म, फिर नई बहू का शासन शुरू होगा। ये शासन प्रशासन सब बदलता रहता है, घर में हुकूमत बदलती रहती है। इसलिए सासू को भी बहुत नॉर्मल रहना चाहिए। भक्ति करो, साथ साथ में अपना स्वभाव भी सुधारो, आदतें भी सुधारो। ऐसा वैसा खाना पीना, उल्टा पलटा जीवन जीना बंद कर दीजिए। भक्ति का मतलब है आपकी ज़िंदगी को सुंदर बनाने की साधना का नाम भक्ति है। धर्म का मतलब है आपके जीवन को उज्जवल बनाने का सबसे बड़ा तप धर्म में समाया हुआ है। जीवन को उज्जवल बनाइए, समय का सदुपयोग करिए। राम भगवान परशुराम को उत्तर दे रहे हैं। नाथ शम।